4.2.2 रुकने का ग्राफ Graphs of Halts मान लो कि विद्याले के रास्ते में अपूर्वा को किसी कारण से 4 मिनट चलने के बाद 4 मिनट रुकना पड़ा उसके बाद वह एक समान गती से चल कर विद्याले पहुँच गई उसके विद्याले पहुँचने तक की गती का ग्राफ चित्र 6 में दिखाया गया है जब अपूर्वा पहले 4 मिनट के बाद रुकी तो वह 24 मीटर की दूरी तै कर चुकी थी अब अगले 4 मिनट तक अपूर्वा रुकी रही है इस दौरान समय तो बढ़कर 8 मिनट हो गया पर उसके द्वारा तै की गई दूरी अभी भी 24 मीटर ही है इसलिए ग्राफ पर अगला बिंदू 8 मिनट वह 24 मीटर पर लगा जब कोई भी वस्तु किसी स्थान पर पहुँच कर रुक जाती है तो समय तो बीटता जाता है परंतु दूरी नहीं बदलती है इसलिए जैसा कि हमने अभी देखा कि रुके हुए हिस्से में ग्राफ समय अक्ष के समानांतर हो जाता है अब चित्र 6 का ग्राफ देख कर बताएं कि किस प्रकार की गती में अपूर्वा की ओस्त चाल क्या थी जब अपूर्वा बिना रुके स्कूल पहुँची तब उसकी ओस्त चाल क्या थी ग्राफ चित्र 4 वसारणी क्रमांग 3 देख कर बताएं इन दोनों औसत चालों में कितना अंतर है? इस अंतर का कारण बताएं प्रश्न, अनामिका की यात्रा के आकड़े सारणी क्रमांग चार में दिये गए हैं इन आकड़ों के आधार पर अनामिका की गती का ग्राफ खीचे और उसकी औसत चाल ग्यात करें बताएं की ग्यात्रा के किस हिस्से में उसकी चाल सबसे अधिक रहेगी क्या वह रास्ते में रुकी? यदि हां तो कितने समय के लिए?